Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। America के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने social media platform को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने आज ऐलान किया है कि मैं अपना खुद का social media platform लॉन्च करने जा रहा हूं, जिसका नाम truth social रखा गया है। बता दें, बताया जा रहा है कि ट्रंप का ये social media platform ट्विटर की तरह ही होगा, जिस पर यूजर्स अपने विचार, फोटो और वीडियोस को शेयर कर सकेंगे। ट्रंप ने अपने बयान में ट्विटर पर निशाना साधते हुए कहा, Trump media and technology group और truth social उसके ऐप को लॉन्च करने का उनका लक्ष्य बिग टेक कंपनियों के लिए एक प्रतिद्वंदी बनाना है, जिन्होंने उन्हें बैन कर दिया है। उन्होंने कहा, हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां तालिबान की ट्विटर पर बड़ी मौजूदगी है, फिर भी आपके पसंदीदा अमेरिकी राष्ट्रपति को खामोश कर दिया गया है, ये अस्वीकार्य है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये बड़ा ऐलान किया है कि वो अपना एक social media स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक प्लेटफॉर्म है जो कि बिल्कुल ट्विटर की तरह होगा, जिसका नाम होगा truth social. तो truth social एकदम ट्विटर की तरह होगा, जहां पे लोग अपने विचार रख सकेंगे, अपनी फोटो और वीडियो साझा कर सकेंगे। और जैसे भारत ने अपना कू ऐप लॉन्च करा है, ये बिल्कुल वैसे ही होने वाला है truth social, क्योंकि ट्विटर ने डोनाल्ड ट्रंप को उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया, बैन कर दिया, जिसकी वजह से बीते दिन ये खबरें भी सामने आई थी जब एक बयान सामने आया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि मुझे अपने social media platform ट्विटर की बहुत याद आ रही है, जिसके बाद अब ये बड़ा खुलासा किया गया है और उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप खुद truth social को लॉन्च करने वाले हैं और जिसपे लोगों को पूरी आजादी होगी अपनी बातें रखने की और अपने विचार साझा करने की। बता दें कि social media platform को लेकर ये बड़ा बयान दिया गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने आज ऐलान कर दिया है कि मैं खुद का social media platform लॉन्च करने जा रहा हूं, जिसका नाम truth social रखा गया है। और बताया गया है कि ट्रंप का ये social media platform ट्विटर की तरह ही होगा, जिस पर यूजर्स अपने विचार, फोटो, वीडियो को शेयर कर सकें। और ट्रंप ने अपने बयान में ट्विटर पर निशाना साधते हुए ये भी कहा है कि Trump media and technology group और truth social उसके ऐप को लॉन्च करने का लक्ष्य बिग टेक कंपनियों के लिए एक प्रतिद्वंदी बनाना है। तो सीधे तौर पर ट्विटर पर निशाना साधा है और अपनी social media आने वाले प्लेटफॉर्म को प्रतिद्वंदी बताया है ट्विटर का। उन्होंने कहा कि जिन्होंने उन्हें बैन कर दिया ये उसका प्रतिद्वंदी होगा। साथ ही आगे कहा कि हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां तालिबान की ट्विटर पर बड़ी मौजूदगी है, फिर भी आपके पसंदीदा अमेरिकी राष्ट्रपति को खामोश कर दिया गया है, ये अस्वीकार्य है।
कोरोना को हराने के लिए शुरू किए गए वैक्सीनेशन के अभियान में देश 100 करोड़ डोज का पड़ाव पार करने जा रहा है। गुरुवार को देश में कोरोना वैक्सीनेशन का आंकड़ा 100 करोड़ के पार पहुँच जाएगा। 100 करोड़ डोज पूरे होने पर सरकार ने भी जश्न की तैयारी कर ली है। दिल्ली के राम मनोहर लोहिया में आज एक बड़े कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल होंगे। भारत में जिस समय 100 करोड़ कोरोना वैक्सीन डोज का रिकॉर्ड पूरा होगा, उस वक्त एक साथ सभी सार्वजनिक जगह पर अनाउंसमेंट किया जाएगा। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज गाजियाबाद के एक वैक्सीनेशन सेंटर पर रहेंगे और वहाँ स्वास्थ्य कर्मियों को सम्मानित करेंगे। वहीं नड्डा पहले इंदिरापुरम स्थित मानसरोवर भवन का निरीक्षण करेंगे। इसके बाद वो 100 करोड़ देशवासियों को कोरोना का टीका लगाने के अवसर पर आयोजित होने वाले धन्यवाद कार्यक्रम में शामिल होंगे। धन्यवाद कार्यक्रम मोहन नगर के आईटीएस कॉलेज के सभागार में होगा। वहीं बीजेपी के महानगर अध्यक्ष संजीव शर्मा ने बताया कि नड्डा में पहले सुबह साढ़े ग्यारह बजे कैलाश मानसरोवर भवन पहुंचेंगे और दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से डेढ़ बजे के बीच इंद्रप्रस्थ कॉलेज साहिबाबाद में वैक्सीनेशन योद्धाओं का सम्मान करेंगे। इसके बाद वो दोपहर एक बजकर चालीस मिनट पर आईटीएस में धन्यवाद कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। उन्होंने बताया कि बीजेपी के क्षेत्रीय अध्यक्ष मोहित बेनीवाल के साथ उन्होंने मानसरोवर भवन में तैयारियों का जायजा लिया है। आरएलएम में कार्यक्रम में शामिल होंगे खुद पीएम मोदी। धन्यवाद कार्यक्रम रखा गया है आज। 100 कोरोना वैक्सीनेशन का, 100 करोड़ कोरोना वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड आज पूरा हो रहा है और इस कार्यक्रम में खुद पीएम मोदी भी पहुंचेंगे। तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जैसे ही ये आंकड़ा पार होता है धन्यवाद कार्यक्रम होगा और सभी जगह एक साथ अनाउंसमेंट करी जाएगी। उत्तराखंड में भारी बारिश से हालात काफी बिगड़ चुके हैं। मूसलाधार हो रही बारिश के कारण कई इलाकों में भूस्खलन की खबरों के साथ ही अब तक बावन लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह उत्तराखंड में हुई बारिश से तबाही का जायजा लेने के लिए बुधवार देर शाम देहरादून एयरपोर्ट पहुंचे। इस दौरान एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहे। बता दें कि उत्तराखंड में मानसून की वापसी के साथ ही हो रही मूसलाधार बारिश के कारण हुए नुकसान पर शाह समीक्षा बैठक करेंगे और स्थिति का जायजा लेंगे। साथ ही राज्य में भारी बारिश के बाद हवाई सर्वेक्षण करेंगे। भारी बारिश से प्रभावित उत्तराखंड में बुधवार को छह और शव बरामद किए गए हैं, जिसमें राज्य में मरने वालों की संख्या बढ़कर बावन हो गई है। वहीं बारिश के चलते भूस्खलन से अनेक सड़कें अवरुद्ध हो गई हैं और अनेक गाँव में बिजली आपूर्ति भी ठप हो गई है। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार नष्ट मकानों के मलबे से आज छह और शव मिले, पाँच लोग अभी भी लापता हैं और बारिश से जुड़ी घटनाओं में सत्रह लोग घायल भी हुए हैं। एक आधिकारिक बयान के अनुसार ज्यादातर लोगों की मौत मकानों के गिरने के कारण हुई है। वहीं नैनीताल जिले में ही 28 लोगों की मौत हो गई है। तो बारिश अपना कहर बरपा रही है और इसका सबसे ज्यादा असर उत्तराखंड में देखने को मिल रहा है। गृह मंत्री आज हवाई सर्वेक्षण करेंगे उत्तराखंड में। बाढ़ बारिश से अब तक बावन लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। उत्तराखंड में बाढ़ बारिश से काफी तबाही हुई है। बावन लोगों की मौत की खबर सामने आई है और तबाही का जायजा लेने ही अमित शाह आज जाएंगे, हवाई सर्वेक्षण करेंगे। आपको बता दें कि सबसे ज्यादा मौतें मकान गिरने से हुई हैं, जिसकी वजह से लोग दब गए और वहीं पर उनकी मौत हो गई। वहीं लैंडस्लाइड की वजह से कई मार्ग अवरुद्ध हैं। तस्वीरें देख सकते हैं आप किस कदर तबाही मचा रही है बारिश, बेमौसम बारिश, जिस तरह से कह सकते हैं कि ये मौसम नहीं है बारिश का, मानसून जा चुका है, वहीं एक बार फिर लौट कर आया है, जिसके बाद ये काफी तबाही मचा रहा है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी रात के करीब 11 बजे आगरा पहुंची और उन्होंने अरूण वाल्मीकि के परिजनों से मुलाकात की। आगरा के एक थाने में मालखाने से नजदीकी नकदी चुराने के आरोपी अरूण वाल्मीकि की मंगलवार को पुलिस हिरासत में मौत कर दी गई थी। इसके बाद प्रियंका गांधी मुलाकात के लिए रवाना हुई। हालांकि पुलिस ने उन्हें लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर रोक दिया था। प्रियंका को रोके जाने की खबर सुनते ही बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पहुंच गए और सरकार विरोधी नारेबाजी करने लगे। इसके बाद सिर्फ चार लोगों के साथ पुलिस ने उन्हें आगरा जाने की इजाजत दी। प्रियंका के साथ यूपी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू, आचार्य प्रमोद कृष्णन और एमएलसी दीपक सिंह को भी आगरा जाने की अनुमति दी गई। देश में हर दिन पेट्रोल-डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं और आम आदमी की कमर टूट रही है। आज एक बार फिर वैश्विक कच्चे तेल की दरों में उछाल के बाद ईंधन की कीमतें अब तक के नए उच्चतम स्तर पर पहुंच गई हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी में पेट्रोल और डीजल की दरें पैंतीस पैसे बढ़कर क्रमशः एक सौ छह रुपए चौवन पैसे और पंचानवे रुपए सत्ताईस पैसे प्रति लीटर हो गई है। कई शहरों में पेट्रोल के दाम सौ रुपए के ऊपर पहुंच गए हैं। फिलहाल देश में ईंधन की बढ़ती कीमतों में तुरंत कमी होने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। हालांकि तेल की आपूर्ति और मांग के मुद्दे पर केंद्र सरकार कई तेल निर्यातक देशों के साथ बातचीत कर रही है, लेकिन कीमतों में तत्काल राहत की कोई संभावना नहीं है।
तो पेट्रोल और डीजल की कीमतें आए दिन बढ़ रही हैं। वैश्विक स्तर पर भी इनकी कीमतों में काफी बढ़ोतरी देखी गई है। सरकारें इसकी कीमतों में कमी करने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन आए दिन 35 पैसे की बढ़ोतरी की वजह से 100 रुपए के ऊपर पहुंच गया है पेट्रोल डीजल और आम आदमी को इससे काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आज एक बार फिर वैश्विक कच्चे तेल की दरों में उछाल के बाद ईंधन की कीमतों में एक बार फिर उच्चतम स्तर पर पहुंच गई हैं ये कीमतें। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने बताया है कि राष्ट्रीय राजधानी में पेट्रोल और डीजल की दरें 35 पैसे बढ़कर एक सौ छह रुपये चौवन पैसे और पंचानवे रुपये सत्ताईस पैसे प्रति लीटर हो गई हैं। कई शहरों में पेट्रोल के दाम 100 रुपए के पार चल ही रहे हैं और इसमें लगातार बढ़ोतरी भी हो रही है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए prime tv.